नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक नाटक था। उस नाटक का अंत बड़ा दुखांत था और उसका नाम था भारत दुर्दशा। और उसकी दो लाइनें हैं, रोवहु सब मिलके आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई। इस उनकी उनकी इस कविता को भारतेंदु हरिश्चंद्र से क्षमा याचना सहित थोड़ा सा उसकी दूसरी लाइन में परिवर्तन करना चाहता हूँ। हा हा कांग्रेस दुर्दशा न कही जाई। कांग्रेस जो सबसे पुरानी पार्टी देश की है, देश के आज़ादी के आंदोलन से जुड़ी हुई पार्टी थी। हालांकि वो पार्टी पता नहीं कब की तिरोहित हो चुकी है, लेकिन उसका नाम तो निश्चित रूप से चला आ रहा है, कांग्रेस पार्टी। और उस पार्टी की आज जो दशा है, बल्कि ज़्यादा अच्छा शब्द होगा आज जो दुर्दशा है, उसके लिए उसका मौजूदा नेतृत्व ही एकमात्र जिम्मेदार है। आप देखिए कि ऐसा है कि चुनाव के समय पार्टियों से कुछ नेताओं का आना जाना, इस पार्टी से उसमें चले गए, उसमें से इसमें चले आए, ये होता रहता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो आरपीएन सिंह जो उत्तर प्रदेश के, पूर्वी उत्तर प्रदेश के नेता हैं, विधायक रह चुके हैं, लोकसभा सदस्य रह चुके हैं, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, कांग्रेस में जो एकमात्र परिवार है यानी गांधी परिवार, उसके करीबी माने जाते हैं। उन्होंने आज भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले ली। अब ये मेरी समझ से कोई बहुत बड़ा राजनीतिक भूचाल लाने वाली घटना नहीं है। आरपीएन सिंह पिछले दो तीन चुनाव लगातार हार रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनाव, टिकट उनको मिलता रहा, चुनाव लड़ते रहे, हारते रहे। तो उनके आने से ऐसा नहीं कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की स्थिति में बहुत बड़ा परिवर्तन आ जाएगा, बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाएगा, ये सब नहीं है। बात असली ये है कि ऐसे लोग कांग्रेस पार्टी को छोड़ रहे हैं जिनकी ये दूसरी पीढ़ी है, और ऐसे लोग जो पिछले 20, 25, 30 सालों से कांग्रेस में हैं। आखिर ऐसे लोग क्यों छोड़ रहे हैं पार्टी? और आरपीएन सिंह का पार्टी छोड़ना हमको लौटा कर ले जाता है वही जी ट्वेंटी थ्री की ओर। जो मुद्दे जी ट्वेंटी थ्री ने उठाए थे वो आज भी उतने ही मौजूद हैं, वही कारण है। ये दरअसल पार्टी जो लोग छोड़ रहे हैं, और आपको बता दें कि लंबी लाइन लगी है, अलग-अलग राज्यों के चुनाव के समय आपको देखने को मिलेगा, अलग-अलग राज्यों में कांग्रेस से ऐसे लोगों की जो है एंट्री भारतीय जनता पार्टी में होगी।
तो ये एक तो ये ऑप्टिक्स जो है, जो जिसका जो है राजनीति में बड़ा महत्व होता है। अभी आपने कुछ दिन पहले जो है January के दूसरे सप्ताह में देखा कि तीन मंत्री जो है उत्तर प्रदेश सरकार के और आठ विधायक बीजेपी छोड़कर जो है वो चले गए समाजवादी पार्टी में। इतना बड़ा उसका तमाशा बना कि बस अब बीजेपी ख़त्म हो गई, बीजेपी से सारे अति पिछड़े निकल गए और जाने क्या क्या। वो ऑप्टिक्स की जो हवा बनी थी वो हफ्ता भर भी नहीं टिक पाई और वो हवा काफूर हो गई। अब लगातार बीजेपी जो है ऑप्टिक्स बदलने की कोशिश कर रही है। अपर्णा यादव, अखिलेश यादव के घर में सेंध, उनके परिवार से लेकर आए। प्रियंका मौर्य, जो प्रियंका वाड्रा की जो कैंपेन थीम है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, उसकी पोस्टर गर्ल थी, वो बीजेपी में आ गई। अदिति सिंह जो रायबरेली से विधायक थी, हालांकि वो पहले से जो है बीजेपी के करीब आ गई थी, उन्होंने भी औपचारिक रूप से बीजेपी ज्वाइन कर लिया। तो इस तरह से देखिए तो बीजेपी ज्वाइन करने वालों की संख्या जो लोग छोड़ कर गए हैं उनसे बहुत ज़्यादा है, एक बात। दूसरी बात, जो छोड़ कर गए हैं वो 2017 में चुनाव से पहले कोई और पार्टी छोड़कर आए थे और वो बहुजन समाज पार्टी छोड़कर आए थे। 2017 के चुनाव से ठीक पहले बीजेपी में आए, बीजेपी ने चुनाव जितवाया, मंत्री बनवाया, पाँच साल पूरे हुए, अब वो दूसरा आशियाना तलाशने जो है निकल पड़े और समाजवादी पार्टी में चले गए। ये जो लोग आ रहे हैं ये किसी और पार्टी में नहीं गए कभी। ज्योतिरादित्य सिंधिया, हिमंत बिस्वा शर्मा, आप नाम लेते जाइए ऐसे नेताओं का जो भारतीय जनता, जितिन प्रसाद, ये ऐसे लोग हैं जो या तो दो पीढ़ियों से हैं या 25-30 साल से कांग्रेस पार्टी में काम कर रहे हैं, विभिन्न पदों पर रहे हैं, महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं। इन लोगों के पार्टी छोड़ने का ये चुनावी मौसम में पार्टी बदलने वालों से कोई संबंध नहीं है। ये इस बात का संकेत है कि इन्होंने ये इस इतने लंबे समय के इंतज़ार के बाद इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि कांग्रेस में कुछ बदलने वाला नहीं, कि कांग्रेस में उनका राजनीतिक भविष्य नहीं है। जो आगे 15, 20, 25 साल, 30 साल की राजनीति करना चाहते हैं, अगर उनको राजनीति करना है तो उनके लिए कांग्रेस ठीक पार्टी नहीं है। ये संदेश ये लोग दे रहे हैं कि अगर आपकी राजनीति में रुचि है और आप 15-20 साल, 25 साल राजनीति और करना चाहते हैं तो कांग्रेस से निकल जाइए। किस पार्टी में जाइए नहीं जाइए वो आपका व्यक्तिगत फैसला, लेकिन कांग्रेस पार्टी में नहीं रहना चाहिए। जो जी ट्वेंटी थ्री है वो लोग भी मजबूरी में हैं कांग्रेस में, उनको आज कोई मौका मिले, आज कोई विकल्प मिले तो आज वो पार्टी छोड़ दें। और ये सब क्यों हो रहा है?
अब आप देखिए किस तरह से पार्टी चल रही है। प्रियंका वाड्रा ने अभी एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये कहा, या या जो है एएनआई के जरिए बयान जारी करके कहा कि मायावती जो है कहीं चुनाव में दिखाई नहीं दे रही हैं, उन चुनाव प्रचार में उतर नहीं रही हैं, कहाँ गायब हो गई हैं। भाई कोई उनसे पूछे कि कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष RahulGandhi कहाँ हैं, चुनाव प्रचार में वो कहाँ दिखाई दिए, कहाँ सक्रिय थे। लगभग तीन हफ्ते की छुट्टी बिताकर विदेश से लौटे हैं अभी, और उम्मीद की जा रही है कि शायद दो फरवरी या चार फरवरी, पता नहीं कोई डेट है, जिसमें एक वर्चुअल रैली पंजाब में एड्रेस करेंगे। तो इस तरह से पार्टी चलेगी क्या? दूसरा, अभी दो दिन पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह ने दैनिक जागरण अखबार को एक इंटरव्यू दिया। उसमें उन्होंने कहा कि सिद्धू को फिर से मंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान से दबाव था। इमरान खान चाहते थे कि सिद्धू को मंत्री बना दिया जाए कैप्टन के मंत्रिमंडल में। उन्होंने कहा कि मैंने इसकी सूचना सोनिया गांधी को दी, प्रियंका वाड्रा को दी। सोनिया गांधी का कोई जवाब नहीं आया। प्रियंका वाड्रा का जवाब आया कि वो पागल है, पता नहीं क्यों इस तरह से जो है सिफारिश करवा रहा है। अब आप अंदाज़ा लगाइए, इतनी गंभीर घटना है कि एक दुश्मन देश का प्रधानमंत्री एक नेता को चाहता है कि वो सरकार में शामिल हो जाए और वो सरकार उस राज्य में है जो बॉर्डर स्टेट है, जहां से पाकिस्तान लगातार हथियार भेज रहा है, ड्रग्स भेज रहा है और दूसरे तरीकों से आतंकवादियों को भेजने की कोशिश कर रहा है। ऐसे राज्य में उस ऐसी गंभीर बात को कितने सामान्य ढंग से लिया गया है। उसके अलावा RahulGandhi का जो काम करने का तरीका है, जो उनका मुद्दों को उठाने का तरीका है, उससे उनकी पार्टी में कोई सहमत नहीं है। उनकी जो कोटरी है, उनके आसपास के जो चार छः लोग हैं उनको छोड़ दीजिए, तो उसके अलावा उससे कोई सहमत नहीं। RahulGandhi उनकी सुनने को तैयार नहीं है और वो लोग RahulGandhi की सुनने को तैयार नहीं। तो हालत ये है कि पार्टी कैसे चल रही है किसी को पता नहीं है। वो एक एक चमत्कार ही कहना चाहिए कि अभी तक पार्टी कोलैप्स पूरी तरह से नहीं हुई, लेकिन उसी ओर बढ़ रही है। जिस तरह से ये पार्टी चलाया जा रहा है, जिस तरह से पार्टी में फैसले हो रहे हैं, आप देखिए कि चुनाव के समय प्रियंका वाड्रा ने उत्तर प्रदेश में ऐसा माहौल बनाया कि जैसे कांग्रेस पार्टी जो है मेन कंटेंडर हो गई है और मुख्य रूप जो है वो दावेदार हो गई है सत्ता की।
इसके बावजूद टिकट मिलने के बाद लोग पार्टी छोड़कर चले जा रहे हैं। इससे अंदाज़ा लगाइए कि पार्टी के नेतृत्व में कितना भरोसा है लोगों का। अच्छा, ये बात आरपीएन सिंह पार्टी छोड़ रहे हैं, ये बात ऐसी तो है नहीं कि रातों रात हुई। अखबारों में चल रहा था, टीवी चैनल्स पे खबरें आ रही थी, छोड़ने वाले हैं, छोड़ने वाले हैं, बीजेपी में जाएंगे। किसी ने उनसे बात करने की कोशिश नहीं की कि आप क्यों जा रहे हैं, क्या समस्या है। तो ये, ये जो इस तरह के लोग छोड़कर जा रहे हैं, ये कांग्रेस के लिए ज़्यादा बड़ी चिंता की बात है, बजाय उनके जो केवल टिकट के लिए इधर से उधर पार्टी बदलते रहते हैं। और कांग्रेस में हालत देखिए किस तरह की जानकारी है अपनी पार्टी या पार्टी के नेताओं के बारे में। एक दिन पहले यानी 24 January को कांग्रेस पार्टी की ओर से, कांग्रेस मुख्यालय की ओर से उत्तर प्रदेश के स्टार प्रचारकों की सूची जारी की गई। उस सूची में आरपीएन सिंह का नाम, जो नेता अगले 24 घंटे में पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में जाने वाला है, उसके बारे में पार्टी के कर्ता धर्ता जो हैं उनको कोई जानकारी नहीं है, उनको कुछ पता नहीं है, कोई किसी ने संपर्क करने की कोशिश नहीं की। PriyankaVadra ने उत्तर प्रदेश में एक नई टीम बना ली है, 3-4 लोग हैं उनके आसपास रहते हैं, उसके अलावा उस, उस ग्रुप में किसी की एंट्री नहीं है, किसी की पूछ नहीं है। वो पार्टी को जो राजनीतिक दल को जो है वो प्राइवेट लिमिटेड पार्टी की तरह चला रही है। ये हमारा फीफडम है, ये, ये हमारी संपत्ति है, ये हमारा साम्राज्य है, इसमें हम जैसे करना चाहेंगे, जो फैसला लेना चाहेंगे वो लेंगे। मुश्किल ये है कि कांग्रेस पार्टी में कोई फैसला लेने वाला नहीं है, समय अपने आप फैसले करवा रहा है। ये जितने लोग जा रहे हैं ये लंबे समय तक बातचीत करके, ज्योतिरादित्य सिंधिया लंबे समय तक इंतज़ार करते रहे, ए, एक डेढ़ साल तक इंतज़ार करते रहे, बात करते रहे। हालत यह है कि RahulGandhi से आप मिल नहीं सकते। जब वो मिलना चाहेंगे और जितने समय के लिए मिलना चाहेंगे तब आपकी मुलाकात होगी। ये समस्या पार्टी में आने वाले दिनों में और बढ़ने वाली है। आप मानकर चलिए कि 5 राज्यों के चुनाव के बाद हो सकता है कि सबसे पहले झारखंड की सरकार खतरे में पड़ जाए। आरपीएन सिंह इंचार्ज थे झारखंड के कांग्रेस पार्टी में, जितने विधायक हैं उनके संपर्क में हैं निजी तौर पर, उनसे उनके संबंध हैं।
और सिर्फ इसलिए नहीं कि वो बीजेपी में आ गए, मैं ये बात, बात कह रहा हूँ। कांग्रेस पार्टी झारखंड में जो कांग्रेस विधायक दल है वो टूटने के लिए तैयार बैठा है। वो आज से नहीं, लगभग साल भर से। कोई, कोई जो है उस, उसमें उस आग में घी डालने वाला नहीं मिल रहा है। बीजेपी अगर आज कोशिश करे और ये, ये संदेश दे दे कि हम साथ हैं, तो कांग्रेस विधायक दल झारखंड में टूट जाएगा। और इन पांच राज्यों के चुनाव नतीजे, खासतौर से उत्तर प्रदेश के नतीजे का आप देखिए, महाराष्ट्र की सरकार पर भी असर पड़ेगा। तो कांग्रेस पार्टी न तो गांधी परिवार से संभल रही है और न वो संभालने की उनकी ताकत रह गई है, लेकिन वो इसे छोड़ने को तैयार नहीं। तो जो लोग अपना राजनीतिक भविष्य आगे बढ़ाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, वो पार्टी को छोड़ रहे हैं। और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है। ये सिलसिला इन पांच राज्यों के चुनाव नतीजों का आप इंतज़ार कीजिए, उसके बाद और बहुत तेज़ होने वाला है। ये मुख्य रूप से कुल ये है कि सोनिया गांधी, RahulGandhi, प्रियंका वाड्रा की जो लीडरशिप है उसमें, उससे कांग्रेस के लोगों का भरोसा उठ गया है। जो लोग हैं पार्टी में वो या तो दूसरी पार्टी में जाने की तैयारी में हैं या फिर इसलिए हैं कि किसी और पार्टी में जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है। कांग्रेस की हालत उस जर्जर इमारत की तरह हो गई है जिसकी मरम्मत करने वाला, जिसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। तो ये, ये इमारत चूँकि बड़ी बुलंद थी, बड़ी जो है मजबूत थी, इसलिए अभी तक टिकी हुई है, और लेकिन धीरे-धीरे जर्जर होती जा रही है। और एक दिन आप हम देखेंगे कि ये धड़ाम से ज़मीन पर जो है धराशायी हो जाएगी। शायद उसी का इंतज़ार कर रहे हैं गांधी परिवार के लोग भी। कांग्रेस तभी तक रहेगी जब तक हम उसके सर्वे सर्वा रहेंगे। हम उसके सर्वे सर्वा नहीं रहेंगे तो कांग्रेस भी नहीं रहेगी, या कांग्रेस ही नहीं रहेगी तो फिर सर्वे सर्वा का क्या सवाल उठता है। तो कांग्रेस पार्टी से अगर किसी को ये उम्मीद हो कि इसमें कोई सुधार होने वाला है, उसकी स्थिति में कोई बदलाव होने वाला है, या उस, उसके दिन बहुरने वाले हैं, तो उम्मीद छोड़ दीजिए। ये स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन सच्चाई से मुंह भी नहीं मोड़ा जा सकता। जो है वो सामने है और इसके लिए जो जिम्मेदार हैं वो भी सामने हैं। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।